नमस्कार, मैं Neerja Singh उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय में सहायक प्राध्यापक पद पर कार्यरत हूँ। आज मैं आप सभी को सामाजिक मनोविज्ञान में संचार और समाज कार्य का क्या महत्व होता है, इस विषय में चर्चा करूँगी। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि समाज कार्य एक व्यावसायिक पाठ्यक्रम है और इसके अंतर्गत हम समाज कार्य की कुशलताओं से अवगत होते हैं और एक व्यावसायिक कार्यकर्ता होने के रूप में इसके योगदान से हम समाज में उन गतिविधियों को अंकित कर सकते हैं जिससे हमारे समाज का, राष्ट्र का कल्याण हो सके। इस क्रिया में हम मनोविज्ञान की विशेष पद्धतियों का प्रयोग करते हैं, इनकी सहायता लेते हैं और इसी के अंतर्गत मनोविज्ञान में हम व्यक्तित्व का, मानव व्यवहार का, अभिवृत्ति का, प्रेरणा का, वंशानुक्रम का और पर्यावरण के साथ ही साथ नेतृत्व एवं संचार इत्यादि के संबंध में जानकारी प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार से हम यह भी समझ सकते हैं कि सामाजिक मनोविज्ञान किस प्रकार से समाज के लिए उपयोगी हो सकता है। इस क्रम में मैं यह कह सकती हूँ कि व्यक्ति को समझने में समाज कार्य का विशेष योगदान है। जैसे कि एक समाज कार्यकर्ता को व्यक्तिगत सेवा कार्य के अंतर्गत किसी व्यक्ति की समस्याओं को सुलझाने में पहले उस व्यक्ति के व्यक्तित्व का अध्ययन करना पड़ता है। इसके बिना उपयुक्त परामर्श प्रदान किया जाना संभव हो ही नहीं सकता है। इस संदर्भ में समाज कार्यकर्ता मनोविज्ञान का सहारा लेता है, जिससे वह सेवार्थी के व्यक्तित्व का अध्ययन करके उसके विभिन्न प्रणालियों को समझकर और उसके व्यक्तित्व के आकलन के आधार पर उसको सहायता प्रदान करता है। और एक समाज कार्यकर्ता एक व्यक्ति में, समूह में एवं समुदाय में व्यक्ति के व्यक्तित्व के साथ ही साथ उसके पर्यावरण का भी अध्ययन करता है, जिसमें समाज काल की का, कार्य की जो मूल प्रणालियाँ हैं वो अति सहयोगी होती हैं और इसके साथ ही अपना सहयोग प्रदान करती हैं। इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि समाज कार्य व्यक्ति के साथ दो प्रकार से कार्य करता है। एक व्यक्ति के व्यक्तित्व का अध्ययन करता है और दूसरा उसके सामाजिक पर्यावरण का भी अध्ययन करता है। इनमें समाजशास्त्रीय एवं मनोविज्ञान की प्रणालियों का प्रयोग किया जाता है और परामर्श की प्रक्रिया के साथ साथ समाज कार्य की अन्य प्रयोग कर, प्रणालियों का प्रयोग करते हुए व्यक्ति को सहायता प्रदान करता है। यह सहायता इस प्रकार से प्रदान की जाती है कि भविष्य के लिए व्यक्ति अपनी समस्याओं के निदान में स्वयं सहयोगी की भूमिका निभा सके। इस प्रकार से समाज कार्य एक सहायता मूलक व्यवसाय है जो व्यक्ति, समूह एवं समुदाय को उसके पर्यावरण एवं काल परिस्थिति के अनुरूप पूर्ण विकास करने में और समृद्ध जीवन व्यतीत करने में सहायता प्रदान करता है। प्रत्येक समाज कार्यकर्ता समाज कार्य को करते हुए मनो, मनोवैज्ञानिक पद्धतियों का प्रयोग कर सर्वप्रथम यह समझने का प्रयास करता है कि व्यक्ति को किस प्रकार से सहायता प्रदान की जाए ताकि भविष्य में आने वाली चुनाव चुनौतियों से जब वह व्यक्ति, समुदाय अथवा समस्याग्रस्त समूह हो तो वह स्वयं अपनी सहायता किस प्रकार करे। अतः यह कहा जा सकता है कि समाज कार्य एक सहायता मूलक व्यवसाय है जो व्यक्ति को आत्मनिर्भर बनाने में मदद करता है। धन्यवाद।